और वीडियो देखने के लिए बैल आइकन को जरूर दबाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो वीडियो की शुरुआत में मैं कहाँगा अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो की जो आपको PDF है वो मिलेगी टेलिग्राम पर और हमने जो टॉप 100 कंटक पे इसकी वीडियो डाली थी उसकी PDF पे अपलोड हो चुकी है तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज उसको जाके पहले जरूर देखें तो अब मैं बात करूँगा आगे जो 51 से लेगी 100 कंटक की जो सीरीस हमने टॉप 50 की चलाई थी स्पेशली HP हिस्ट्री से जोड़ी हुई तो इस वीडियो का यह दूसरा भाग है इसको अब एंड तक आप 100 कंटक कवर करेंगे आपको वीडियो सेक्शन में जाना है और इस वी इसको आप अब देख सकते हैं तो अभी तक अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो इसको जरूर देख लीजेगा और इम्पॉटन बात यह है कि इसकी ही जो कॉंटिन्यूटी है 51 से लेके अगले 100 सवाल मैं इसमें अब कवर करने वाला हूं इस वीडियो में देर ना कर करते हैं किस राजा के शाशनकाल में कुलू का शाशन अपनी चर्मो कर्श पर था यह थे आपके जगत सिंग आगे बढ़ते हैं सुकेच राजी की नीव लगभक कब रखी गई वो रखी गई 770 स्वी में कॉन कुलू रियासत की राजधानी नहीं रही है तो यह रही है अहलोग रियासत वरतमान में किस चिले का भाग है यह है आपका सोलन का आगे बढ़ते हैं तिबती धर्मकुरू दिलाई लामा धर्मशाला कब आये थे यह आये थे आपके 1959 में अगले सवाल पे अंदर डालते हैं जहांगीर ने गुलेर के किस राजा को बहादुर की उपा रहा है वो किया आपके पंडित पद्म देव ने आगे बढ़ते हैं संसार चंद ने गोर्खों किसे चुटकारा पाने के लिए किस की सहायता ली थी वो ली थी सिख्खों की नहान नगर की नीव का साशक ने किस साशक ने रखी थी यह थे आपके करम प्रकाश ने नहान प्रसिद शाशक संसार चंद की मृत्यों किस वर्ष हुई जो मशूर संसार चंद जो शाशक थे उनके मृत्य हुई थी आपकी 1823 में अब बढ़ते हैं आगे पद्म संभव का नाम किस जील के साथ जोड़ा जाता है यह है आपकी रिवाल सर जील तो अगर आप अच्छे से त्यारी कर रहे हैं तो आपको मैंट बॉक्स में जाके बताइए कि रिवाल सर जील कहां पर स्थित है आगे बढ़ते हैं धरम शाला किस अंग्रेज गवर्नर जनरल वॉइस रॉय की समाधी है ठीक है यह है आपकी लॉड ऐल गिन ठीक है आगे बढ़ते हैं वे व्यक्ति किस नाम से जाना जाता है यह है आपका कुलीद जन्पद के नाम से जाना जाता है अगले सवाल पर जालते हैं महाभारत के में कांगडा राज्य का किस नाम से उलेख मिलता है यह है किर ग्राम नाम से उलेख मिलता है मंडी राज्य की नीव लगपक कब रखी गई थी यह र तारपुर्ग का चौथा और अंतिम राजगराना किस सताब्दी में अलग हुआ तो ये अलग हुआ था सोलमी सताब्दी में ठीक है तो इसको जुरूर याद रखिए अगले सवाल पर बढ़ते हैं कालसी नेरी तथा राजबन किस रियासत या राज्जी की राजधानी रही ह ये रही है मंडी की तो याद रखिएगा आगे बढ़ते हैं चंबा रियासत के संस्थापक राजा मेरू को किसका वंशच माना जाता है ये माना जाता है सूर्य वंश तथा राजा रामचंदर का वंशच सिर्मौर राजजी की स्थापना 1195 इसमी में राजा शुप्रकाश के समय हुई उस समय सिर्मौर की राजधानी क्या थी वो थी आपकी राजबन बीड किस राज्य की राजधानी रही है ये रही है बंगाल की आगे बढ़ते हैं धमेडी नाम की धनेरी नाम से प्रसिद पहाड़ी रियासत का नया नाम क्या है ये है आपका नूर्पूर बढ़ते हैं कुलूराज्य का पाल वंश काफी लंबे समया अस्थित्व में रहा ये राजवंश कतने वरश तक अस्थित्व में रहा ये रहात करीवन 15 सो वरच तक अगले सवाल पर नूर्प किस राज्य के संस्ताफक के ब्राह्मन होने का आभास मिलता है वो है आपकी बंगहाल ठीक है जिस पर मैंने बताया था बीर किस राज्य की राज़ानी रही है वो बंगहाल तोसी के जुड़ा हुआ एक सवाल था आगे बढ़ते हैं पानीनी के अश्टध्याई एंव जिसे उदंबर राज्य कहा गिया है उदंबर राज्य से सिर मौर के बारे में बताया गया है ब्लाजपूर रियास्त को ब्रेटिश सामराजियर में कब मिला दिया गया था ये 1847 इसवी में मिला दिया गया कौन महलोग रियास्त का संस्तापक था ये थे आपके वीरचंद नूरपूर के किस शाषक को बेरम खांदवारा 1558 में बंदी बनाकर लहौर ले जाकर मौत के खाट उतार गया था ये थे आपके बक्त पार मंडी के अलप विस्क शाषक इश्वरी सेन ने सुजानपूर देहरा में कांगड़ा के किस शाषक ने 12 वर्ष तक कैद करके रखा था ये थे आपके संसार्चंद कौन सा हिमाचल पदेश का सबसे प्राचीन प्रांतिय राज्य है ये है तरिगत कौन सा शाषक बिलासपूर का शाषक नहीं रहा है ये है राज चिंद्र प्रकाश दिस्वा रियासत की नीव किस वर्ष पड़ी ये पड़ी आपकी 1170 में सिर्मौर का प्राचीन नाम क्या है वो है आपका सुलॉंग की ना आगे हैं बैजनात का प्राचीन नाम क्या था ये है किरग्राम सिर्मौर राज्य की पुरानी राजधानी कहां स्थित है ये है आपकी सिर्मौरी ताल में भर्मौर का पुराना नाम क्या था वो था ब्रंपुर आगे बढ़ते हैं अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करूँगा दुबारा कहूँगा ठीक है और बाकी वीडियो भी आप जरूर देखेगा एक्जाम में जाने से पहले वीर सेन को किस राज्य का संस्थापक माना जाता है ये माना जाता है सुकेत राज्य का किस थान पर मंडी रियास्त की नीव रखे गए ये रखे गए हाट गाउं पर सिबा रियास्त की नीव किस वर्ष रखे गई थी ये रखे गई थी 1450 इसवी में महराजा रंजीर सिंग न यह था आपका सिर्मौर से 18 सदी के उत्रार्द में कांगडा पर आक्रमन करने वाला प्रथम सिक से नायक कौन था यह थे जैसिंग कनेया जी किस आशक का संबन सिर्मौर रियासत से नहीं रहा है यह रहा है आपका हरी चंद का नहीं रहा है जो चंबा राज्य की स्थापना किया है यह है आपकी कुलूत के वारे में आगे बढ़ते हैं चंबा रियासत के उस शाशक का नाम क्या था जिसने अपनी बेटी के नए प्रेमी को वजीर के पद पर न्युक्त कर दिया था यह थे आपके उदेज सिंग ने तो यह कुछ इंपॉर्टन सवाल थे अगर आप पर जोए नहीं किया है तो जरूर डिस्क्रिप्शन बॉक में लिंक रखा है वहाँ जाईए और बहुत सारी वीडियो जो अप्लोड हो जगी उनकी पीडियेफ आपको मिल रही है फ्री और इस वीडियो की पीडियेफ जल्दी अप्लोड होगी और अगर आपने आज हमारी आज की करेंट अफेर की वीडियो नहीं देखिया है तो उसको जरूर देख लिए उसमें काफी इंटरस्टिंग फैक्ट है कि जो अभी हमारी जो इलेक्शन हुए हैं उसमें किस तरह से किसी एक व्यक्ति ने जो कांगडा से खड़े थे उन्होंने मोदी को एक तरह से अप्यू